हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। मैं Akash Kumar Badhana ICT virtual classroom में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे प्यारे बच्चों। जैसा आपको पता है कि हमारी टेंथ क्लास है और ज्योग्राफी को हम लोग देख रहे थे। चैप्टर नंबर सिक्स हम लोग इसमें पढ़ रहे थे। Vinirman Udyog की हम लोग बेसिकली बात कर रहे थे, जो आपका सेकेंडरी एक्टिविटी का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। और हमने इसमें देखा कि हम लोग कैसे रॉ मटेरियल से हम लोग आपका, मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग वस्तुओं को बनाते हैं, चीज़ों को बनाते हैं, कैसे उनका हम लोग आपका प्रोडक्शन करते हैं, हैवी इंडस्ट्री से हम किनका अब आपका प्रोडक्शन करते हैं, इन सभी चीज़ों को हम लोगों ने इस लेक्चर के माध्यम से गौर करके हमने समझने का प्रयास किया था। तो फिलहाल जहाँ तक हमने पढ़ लिया था हम लोग उससे आगे बढ़ेंगे। और अगर किसी बच्चे का कोई भी क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है किसी प्रकार का, या कोई टॉपिक आपको इसमें समझ नहीं आया है, तो मेरे प्यारे बच्चों सारे माध्यम आपके पास खुले हैं। आप लोग लाइव जुड़कर चैट के माध्यम से अपनी क्वेरी को, अपने प्रश्न को आप मुझसे पूछ सकते हैं, कोई भी बच्चा किसी भी स्कूल से। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, हम चलते हैं सीधा डिजिटल बोर्ड पर। चलिए आगे देखते हैं। तो इतना हम लोग आपका इंडस्ट्री बेस्ड सारी चीज़ों को हम लोग आपका पढ़ चुके हैं, हम्म, और इनको हम आपका देख चुके हैं। अब इससे आगे हम लोग आपका बढ़ें और इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उनको हम गौर करके थोड़ा सा पढ़ें, ताकि और बहुत सारी चीज़ें हैं जो बिल्कुल साफ हो जाएं। जैसे कि कह रहे हैं कि आरंभिक वर्षों में सूती वस्त्र उद्योग महाराष्ट्र तथा गुजरात के कपास उत्पादन क्षेत्रों तक ही सीमित थे। कहाँ तक रहे? जो गुजरात है, जो महाराष्ट्र है, उसी तक आपका वो आपके सीमित रहे। उन उत्पादनों को हम लोग आपका देख सकते हैं। तो कपास का आज भी अच्छा खासा अगर आप प्रोडक्शन देखोगे तो गुजरात करता है। कपास की उपलब्धता, बाजार, परिवहन, पतनों की आपका संपीड़ता, श्रम, नमी युक्त जलवायु आदि कारकों के लिए स्थानीय कारकों को बढ़ावा देते हैं। इस उद्योग के महाबाह कृषि से निकटवर्ती निकटवर्ती संबंध है। कृषकों, कपास सुनने वाले, बांस काटने वाले, कताई करने वाले, रंगाई करने वाले, डिजाइन करने वाले और आपका पैकेट बनाने वाले लोग इसके अंतर्गत आपका शामिल है, ठीक। और इनको आजीविका भी आपका प्रदान करते हैं। तो कह रहे हैं इस उद्योग के कारण रसायन, रंजक, मील स्टोर, पैकेजिंग सामग्री, इंजीनियरिंग उद्योगों की मांग बढ़ती है। फलस्वरूप इनमें औद्योगिक का जो विकास है, यानी कि हम जिसके डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, वो औद्योगिक विकास भी होता है। तो कह रहे हैं कताई कार्य महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु में केंद्रित है। कह रहे जितने भी आपका इनकी धागे बनते हैं, कताई होती है, ये ऐसे स्टेट हैं जहां पर ये काम होते हैं। आप देखेंगे महाराष्ट्र में, गुजरात में, तमिलनाडु में आपको बहुत ज़्यादा आपको मील मिलेंगी, कॉटन मील, जिनको हम सूती मील भी कहते हैं। और आप देखते हैं कि एक समय था जब काश्तकार थे तो ये सब चीज़ें हाथ से होती थी, लेकिन अब आधुनिक समय है तो फैक्ट्री चलती हैं तो सारी चीज़ें मशीन से होती हैं। कह रहे हैं कि इन बुनाई में पारंगत कौशल और डिज़ाइन के लिए भी अत्याधिक विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन है कि जो स्किलफुल चीज़ें से आपका डिज़ाइन हो, ये सारी चीज़ें बने, इनको भी विशेष ध्यान रखा गया है। भारत में कताई उत्पादन में विश्व स्तर का है, लेकिन बुनना वस्त्र में कम गुणवत्ता वाला है। बुना जो वस्त्र है उसमें थोड़ी क्वालिटी के लो है, लेकिन जो आपका कताई है उसमें हमारा बहुत अच्छा लेवल है। यानी कि जो आपका कताई का जो मामला है उसमें हमारी जो कंडीशन है बहुत पारंगत है और बहुत अच्छी बनी हुई है। ये हमें थोड़ा सा इसमें समझना चाहिए, ठीक। तो जो आपका कताई है वो फिलहाल कताई वाला मैटर हमारा बहुत बढ़िया है और बहुत अच्छा हमारा कताई वाला मकसद है। तो कताई वाली सारी चीज़ों को हमें इसमें एक एक करके थोड़ा सा गौर करके देखने की और पहचान करने की आदत है, ठीक, और इसको समझने की भी आदत है। चलें आगे थोड़ा सा। अब देखिए, क्योंकि यह देश में उत्पादित उच्च स्तरीय धागे का अधिक प्रयोग नहीं कर पाता है, तो बुनाई का कार्य हस्तकरघा और विद्युत हथकरघा व आपका मीलों में होता है। हाथ की बुनाई खादी कुटीर उद्योग में बुनकरों के उन घरों में बड़े पैमानों पर रोजगार प्रदान करता है। भारत जापान को सूती कपड़ा निर्यात करता है। भारत अपना कहाँ भेजता है कॉटन, आप पता करेंगे तो जापान जो है काफी मात्रा में जाता है, इटली जो है इस तरह की कपास हमारे यहाँ चली जाती है। और आपको पता होगा जो हमारे यहाँ जो सूत है वो आपका छोटे रेशे का होता है, बड़े रेशे का जितना भी है वो सब आपका जापान, इटली यानी कि यूरोपियन जो आपकी कंट्री है वो उसमें बड़ी डिमांड है, वो सारा वहाँ चला जाता है। तो भारत में बने सूती वस्त्र उद्योग में अन्य आयातित देश संयुक्त राज्य अमेरिका, इंग्लैंड, रूस, फ्रांस, पूर्वी यूरोपियन देश, नेपाल, सिंगापुर, श्रीलंका, अफ्रीका देश हैं। तो कहाँ कहाँ से चीजें आयातित हो रही हैं जो आयात करते हैं भारत से, तो ये सारी ऐसी कंट्रियां हैं जो इस चीज को करते हैं। कह रहे हैं कि सूती रेशों के विश्व व्यापार में हमारे देश की भागीदारी काफी महत्वपूर्ण है। यह कुल अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का लगभग एक चौथाई भाग है। कितना है? वन अपॉन फोर्थ है। हमारे कताई कारखाने विश्व में प्रतिस्पर्धा कर सकते हैं और हम जो सूत पैदा करते हैं उसका उपयोग करने में सक्षम हैं। लेकिन बुनाई और कताई के प्रकरण इकाई देश के में उत्पादन किए गए उच्च कोटि के धागे का उपयोग नहीं करता है। इस क्षेत्र में कुछ बड़े और आधुनिक कारखाने हैं तथा अधिकतर छोटे और बिखरी हुई इकाइयाँ हैं जिनका उत्पादन स्थानीय बाजार को पूरा करता है। इस उद्योग में एक बड़ी कीमत है, जिसके परिमाण स्वरूप हमारे बहुत सारे कताई वाले सूत धागों का निर्यात करते हैं, जबकि परिधान निर्माताओं को कपड़ा आयात करना पड़ता है। जो फैक्ट्री हैं वो लोग क्या करते हैं, और बहुत सारे जो लोग आपका जो खाली काम करते हैं उन लोगों को जो कपड़ा है वो लोग आपका आयात करते हैं, लेकिन बहुत सी जगह जो है हमारे यहाँ ही इन सारी चीजों को आपका बनाया जाता है। कह रहे हैं कि धागा पिचासी रुपए प्रति किलोग्राम की दर से बेचा जाता है। अगर पतलून के रूप में बेचा जाए तो उसकी कीमत आठ सौ रुपये प्रति किलो होती है। सोचिए, कच्चा बिक रहा है तो पिचासी रुपए, पतलून का मतलब समझते हैं, अगर पैंट बनाकर बेचोगे तो कितने रुपए किलो बिकेगा? आठ सौ रुपए किलो। रेशे के, रेशे से धागा, धागे से कपड़ा और कपड़े से परिधान। परिधान का मतलब समझते हो, कोई भी बनी हुई चीज, चाहे पैंट हो, शर्ट हो, कुछ भी हो, कि प्रत्येक चरण पर मूल्य में वृद्धि होती है। और कैसे होती है? इसमें प्रत्येक चरण पर मूल्य में वृद्धि होती है। अब कोट के रेट कुछ और हैं, सूट के कुछ और हैं, इस तरह से। यद्यपि लंबे रेशे वाली कपास के उत्पादन में महत्वपूर्ण वृद्धि दर्ज की गई है, कैसा हो गई है? अब लंबे रेशे वाली जो कपास है उसमें हमारे यहाँ कुछ आपकी ग्रोथ देखी जा रही है। इससे आयात करने की आवश्यकता महसूस की जाती थी। विशेष बुनाई तथा अन्य संबंधित अनियमितताएं विद्युत आपूर्ति को दूर करने के लिए नई आपका मशीनें उपयोग करने की आवश्यकता पड़ती है। अन्य समस्याओं में कम श्रमिक उत्पादकता और श्रमिक वस्त्र उद्योग में प्रतिस्पर्धा है। कह रहे कैसे हैं कि इन सब में आपका कम आपका प्रतिस्पर्धा है। आगे देखिए, इसके बाद है पटसन उद्योग। तो अभी हम क्या पढ़ रहे थे? सूत का, ठीक। तो मैं आपको कुछ इसमें महत्वपूर्ण चीजें दिखाऊं। आप एक बार पूरे भारत का मैप देखिए, और अगर मैं मैप की बेसिकली बात करूं तो ये वाले जो थोड़ा क्षेत्र है, श्रीनगर, अमृतसर, लुधियाना, बीकानेर, पानीपत, गुरुग्राम, आगरा, जयपुर, ग्वालियर, कानपुर, शाहजहांपुर, वाराणसी, अहमदाबाद, बॉम्बे, बेंगलुरु, ये सारे क्या हैं? ये वस्त्र उद्योग हैं। और जहाँ पे कहा होता है ये रेड कलर के ऊनी वस्त्र हैं, ऊन वाले हैं रेड, और जो ब्लैक वाले हैं ये आपके सूती वस्त्र उद्योग है। तो अनंतनाग, आप जागते हैं अनंतनाग, बेरीनाग श्रीनगर के पास में ही है। अगर मैं आपसे पूछूँ अनंतनाग बेरीनाग से कौन सी नदी निकलती है, देखा आपने। उसके बाद देखिए जयपुर दिखाई देगा, शाहजहांपुर दिखाई देगा, ये सारे राजकोट, पोरबंदर, जामनगर, अहमदाबाद, बड़ौदा और मुर्शिदाबाद, कितना बड़ा सेक्टर है, हावड़ा, हुगली, बोकारो, ये सब देखिए ये क्या है, ये सूती वस्त्र उद्योग में बहुत प्रसिद्ध केंद्र रहे हैं भारत के। क्लियर है? तो इसी में आगे बढ़ेंगे और पटसन जो उद्योग है उसको हम लोग आपका देखेंगे। ठीक, तो भारत में तो क्या कह रहे हैं, तो भारत पटसन या पटसन निर्यात के सामान में सबसे बड़ा उत्पादक है। चाहे पटसन का उत्पादन करना हो या पटसन से बने अगर कोई भी सामान का अगर हम लोग ट्रेड की बात करें, प्रोडक्शन की बात करें, तो उसमें सबसे अच्छा नंबर किसका है? पहले नंबर पर मान लीजिए भारतीय। बांग्लादेश इसका दूसरा बड़ा निर्यातक है। वर्ष 2010-11 में भारत में लगभग 80 पटसन उद्योग हैं। 80 परसेंट कैसे हैं हमारे यहाँ कॉटन जो है आपका पटसन की यानी कि जूट की है। इसमें अधिकांश पश्चिमी बंगाल की हुगली नदी के तट पर 98 किलोमीटर लंबी तथा 3 किलोमीटर चौड़ी सखरी मेखला है। मेखला का मतलब जानते हैं आप? ऐसे मान लीजिए कि बंगाल में हुगली नदी के तट के जो सारे सारे जो कोस्टल एरिया है, जो उसका पाथ है पूरा 98 किलोमीटर का और 3 किलोमीटर तो आपका चौड़ा, उसी रास्ते सारा ये क्या है, पटसन उद्योग ही है। ठीक, मेखला का मतलब होता है श्रृंखलाबद्ध, आपका लाइनबद्ध। क्लियर है? तो श्रृंखला में है। और सकरी का मतलब होता है पतली। तो चौड़ी और एक सकरी पट्टी है जिसको हम ये कहां पर मिलती है आपका, हुगली नदी के तट पर है। और इसमें क्या है बेसिकली आपका पटसन उद्योग ही आपको इसमें दिखाई देगा। तो कोई आपसे पूछ ले पटसन उद्योग कहाँ है, तो सारी चीजें आपको बिल्कुल स्पष्ट हो जानी चाहिए। चलिए आगे बढ़ जाएं और कह रहे हैं कि पहला पटसन उद्योग कोलकाता के निकट सिरसरा में 1855 में लगाया गया था और उन्नीस में देश के विभाजन के पश्चात पटसन मिले भारत में तो रह गई, लेकिन उनका एक चौथाई उत्पादक जूट पूर्वी पाकिस्तान यानी कि बांग्लादेश में चला गया। यानी कि जितना हम लोग प्रोडक्शन करते थे उसका 25 परसेंट कहाँ चला गया? अकेले बांग्लादेश में चला गया, जो पहले पूर्वी पाकिस्तान के नाम से था, ठीक? आप उसको क्या कहते हैं आपका? हम बांग्लादेश कहते हैं। अगर आप लोग इसकी हिस्ट्री पढ़ोगे तो वर्ल्ड हिस्ट्री में मैं आपको पूरा समझा दूँगा कि कैसे अलग हुआ है बांग्लादेश, कैसे वो पूर्वी पाकिस्तान से बांग्लादेश बना है। क्लियर है? चलिए आगे देखिए, हुगली नदी के तट पर इन्हें स्थित होने के कारण निम्न कारण है। कह रहे क्या कारण है कि इनको हुगली नदी के तट पर ही रखा गया है? तो पटसन क्षेत्र में निकटवर्ती सस्ता जल परिवहन है। सबसे बात है किसी भी उद्योग के लिए हमको क्या चाहिए? सस्ता आपका ट्रांसपोर्ट चाहिए, हमको सड़क चाहिए, हमको रेलवे लाइन का जाल चाहिए, और हमको क्या चाहिए इसके बदले में आपका रॉ मटेरियल चाहिए और कच्चे पटसन आदि संधारित जो आपके प्रचुर जल है, पश्चिम बंगाल तथा सीमावर्ती राज्य उड़ीसा है, इनको देखना है। बिहार, उत, उत, उत्तर प्रदेश से जुड़े आपके श्रमिक हैं, इनका उपलब्ध होना है। कोलकाता को एक बड़े नागरिक केंद्र के रूप में बैंकिंग, बीमा, जूट के सामान के निर्यात में पतन की सुविधा प्रदान करता है। तो ये सारी चीजें इसके अंतर्गत आपका क्या है, इंक्लूडेड है, ठीक। तो इस उद्योग की चुनौतियों में अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कृत्रिम उद्योग से बांग्लादेश, ब्राजील, फिलीपींस, मिस्र तथा थाईलैंड जैसे अन्य देशों से कड़ी प्रतिस्पर्धा शामिल थी। यदि भी पटसन पैकेजिंग की अनिवार्य प्रयोग की गई सरकारी नीतियों के कारण घरेलू मांग में वृद्धि बढ़ी। यद्यपि मांग बढ़ने हेतु उत्पादन में विविधता की आवश्यकता है। पटसन के प्रमुख खरीदार America, Canada, Ghana, Saudi America, United Kingdom और ऑस्ट्रेलिया है। बढ़ते वैश्विक पर्यावरण अनुकूलन, जैव निम्नीकरण यानी कि जो आपका डिग्रेशन हो रहा है, पदार्थों के लिए विश्व में जागरूकता को पुनः जूट उत्पादकों का अवसर है प्रदान किया है। यानी कि आप देखिए जिस तरह से आपकी जो प्लास्टिक जो बढ़ रही है, आपकी पॉलीथीन जो बढ़ रही है, उससे हमारे पर्यावरण पर और वैश्विक पर्यावरण पर बहुत सारा जो आपका निगेटिव जो इम्पैक्ट है ये आपको दिखाई देने को दिखाई देगा। और इसी से क्या हो रहा है, आपका जैव निम्नीकरण हो रहा है, ठीक। तो इसी के साथ क्या हो रही है कि अब क्या कर रहे हैं, जो आपकी बहुत सारी ऐसी कंट्रियाँ हैं जो क्या कर रही हैं, आपका पटसन का प्रयोग कर रही हैं। और क्या हो रही है, एक बार पुनः मांग बढ़ी है। और आप देख रहे होंगे मेरे प्यारे बच्चों कि पटसन का प्रयोग कैसे हमारे सामने आया है और कैसे जूट के जो थैले बने हैं उनसे पैकेजिंग संबंधी चीज़ों को दोबारा मांग होने लगी है। और आप जानते हैं जो भी यूरोपियन जो आपकी कंट्री है, वो सबसे पहले आपके पर्यावरण में हो रहे बदलाव के जो उनके उत्तरदायित्व कारकों हैं, यानी कि जो फैक्टर है उन पर ध्यान देती है। हमारे देश में क्या है कि हम लोग खाली अपनी चर्चा कर कर छोड़ देते हैं, वो लोग उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। तो हम लोगों को भी जागरूक होना चाहिए और हमको प्लास्टिक और सिंगल यूज़ प्लास्टिक और पॉलीथीन का हमको कम से कम उपयोग करना चाहिए और उसके सब्स्टिट्यूट के बदले में जो आपका प्रतिस्थापित वस्तु है वह है जूट से बनी हुई आपकी थैलियाँ, आपके बैग, उनका प्रयोग हम लोगों को करना चाहिए और ताकि हम लोग घरेलू जो उद्योग हैं उनको भी सपोर्ट कर पाएँ और जो लघु उद्योग की जो अर्थव्यवस्था है उससे वो भी विकसित होगी और हमारे पर्यावरण संबंधी आपका अनुकूल होगी। तो हम एक चीज को छोड़ने से और एक नई चीज को एक्सेप्ट करने से हमारे पर्यावरण और हमारी अर्थव्यवस्था में और लोगों के रोजगार और आजीविका में बहुत बड़ा बदलाव आप देख सकते हैं। क्लियर है? चलिए, तो इतना आपने पढ़ लिया। इससे आगे कुछ पूछना है जूट में तो आप मुझसे पूछ लीजिए मेरे प्यारे बच्चों, नहीं तो उसके बाद हम लोग आपका बहुत इंपॉर्टेंट है आपका चीनी उद्योग, उस पर बढ़ेंगे। हो गया बच्चों? कोई डाउट किसी का? कोई क्वेरी? आगे बढ़े। आइए हम लोग बात करते हैं शुगर इंडस्ट्री की कि क्या है शुगर इंडस्ट्री। अच्छा, मैं आपसे पूछूँ कि जो शुगर है वो कहाँ से, किस रॉ मटेरियल से हमको प्राप्त होती है, बताइए। आगे बढ़े। देखिए, चीनी उद्योग की हम लोग बात कर रहे हैं। भारत का चीनी उत्पादन में विश्व में दूसरा स्थान है। मैं पूछूँ आपका पहला कौन है, बताइए। अगर भारत विश्व में आपका चीनी उत्पादन में दूसरा स्थान है, प्रथम स्थान पर कौन होगा? चलिए, क्या ब्राजील है, क्या आपका क्यूबा है? देखिए आंसर फिर बताइए। लेकिन गुड़ और खांडसरी के उत्पादन में भारत प्रथम स्थान पर है। इस उद्योग में प्राय कच्चे माल में कच्चा माल भारी होता है, ढुलाई और आप ढुलाई से सुक्रोज की मात्रा घट जाती है। जब इसको ढुलाई वगैरह होते हैं तो उसमें जो सुक्रोज होता है, यानी कि जो उसका मीठापन है, वो घट जाता है। चीनी मिलें उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गुजरात, पंजाब, हरियाणा तथा मध्य प्रदेश में फैली हुई है। चीनी मिल का 60 प्रतिशत उत्तर प्रदेश तथा बिहार में है। यह मौसम उद्योग मौसम आधारित है, यानी कि कैसा है, मौसमी है, आपका सीजनल आप बेस इंडस्ट्री है। सहकारी क्षेत्र के लिए उपयुक्त है। क्या आप बता सकते हैं ऐसा क्यों? पिछले कुछ वर्षों में इन मिलों की संख्या में दक्ष, संख्या दक्षिणी और पश्चिमी राज्यों में विशेषकर महाराष्ट्र में बढ़ी है। कह रहे बढ़ना चाहिए आपका पूर्व पश्चिमी में, लेकिन कहाँ बढ़ रही है? तमिलनाडु में और आपका जो महाराष्ट्र है, इन सेक्टरों में आपका मिलों की संख्या बढ़ रही है। मुख्य कारण है गन्ने में अधिक सुक्रोज की मात्रा। अपेक्षाकृत ठंडी जलवायु भी गुणकारी है। इसके अतिरिक्त इन राज्यों में सहकारी समिति भी सफल रही है। इस उद्योग की प्रमुख चुनौती इस प्रकार है कि इस प्रकार के उद्योग में अल्पकालीन होना, पुरानी और असक्षम तकनीकी का इस्तेमाल, परिवहन असक्षम से गन्ने का समय, कारखानों में पोषण तथा खाई का जो खोई बची है उसका अधिकतम इष्टतम प्रयोग ना कर पाना। अब देखिए, गन्ना होता है, गन्ने की आपका मशीन में प्लाई होती है, उसका रस निकलता है, रस फ़िल्टर होता है, फ़िल्टर होकर रस को हीट किया जाता है, हीट किया जाता है, फिर उसको मशीन में आपका प्रोसेस करते हैं और वहाँ से ही बनती है चीनी। और चीनी बनने के बाद जो है उसकी जो जो रस है उसकी चीनी बच गई। अब जो उसका रॉ मटेरियल का बेस पार्ट, इसको हम खोई कहते हैं, उस खोई का हम लोग इष्टतम प्रयोग नहीं करते। चाहे तो हम लोग उसको स्टीम के रूप में, भाप बनाने के रूप में ले सकते हैं, हम उसको सड़ा गला कर कोई खाद बना सकते हैं, लेकिन हम लोग बेसिकली यूज किससे लेते हैं कि हम लोग उसको जलाने के पर्पज में ही यूज कर लेते हैं। तो इसलिए कह रहा है कि जो खोई का हम जो अच्छे से प्रयोग कर सकते थे हम लोग, वो प्रयोग आपका नहीं कर पा रहे हैं। अब कह रहे हैं तो ये तो हो गया आपका, इसमें जो हमने अब तक हमने देखा था, ये सारी जो आपने उद्योग पढ़े थे, ये कैसे उद्योग थे आपका? एग्रीकल्चर बेस्ड इंडस्ट्री थी। अब एग्रीकल्चर बेस आपके इंडस्ट्री के बाद अब नंबर आया है ऐसी इंडस्ट्री का जो आपका खनिज बेस हो। कैसा हो? खनिज बेस, आपका मटेरियल वेस्टिक है इसमें बेसिकली जो आपके रॉ मटेरियल है उन्हीं पर आधारित कुछ उद्योग हैं जिनको हम लोग पढ़ेंगे। कह रहे हैं कि खनिज आधारित उद्योग अगर आपको डेफिनेशन में लिखने आ जाए क्या लिखेंगे? आप लिखेंगे वे उद्योग जो खनिज धातुओं के कच्चे रूप में प्रयोग करते हैं खनिज आधारित उद्योग कहलाते हैं। क्या आप इस वर्ग में आने वाले कुछ उद्योगों का नाम बता सकते हैं? चलिए अब बात कर रहे हैं लोहा तथा इस्पात। अब आप मेरे को इन दोनों के अंदर वेरिएशन बताइए, अंतर क्या है लोहा और इस्पात। चलो बताइए बच्चे, कौन बच्चा बताएगा?
क्या अंतर है? कह रहे हैं लोहा तथा इस्पात उद्योग एक आधारभूत यानी कि बेसिक उद्योग है, क्योंकि सभी भारी, हल्के और मध्यम उद्योग से बनी मशीनें इसी पर निर्भर हैं। यानी कि जितनी भी आपके मशीनरी बनती है वो किस पर डिपेंडेंट है? इसी पर। इसलिए हम इसको हैवी इंडस्ट्री भी बोलते हैं और बेस इंडस्ट्री भी हम लोग इसको कहते हैं। विविध प्रकार की इंजीनियरिंग सामान, निर्माण सामग्री, रक्षा, चिकित्सा, टेलीफोन, वैज्ञानिक उपकरण, विभिन्न प्रकार के, के उपभोग वस्तु निर्माण का इस्पात में इसमें आवश्यकता होती है। इस्पात से बनी सभी वस्तुएँ पदार्थ की सूची बनाइए और आप सोच सकते हैं कि तो आपको एक सूची बनानी है जो इस्पात के सामान से बनी हो। ठीक? कह रहे हैं कि इस्पात के के उत्पादन तथा खपत प्राय देश के विकास का पैमाना माना जाता है कि आपका किसी देश में इस्पात की कितनी खपत है, किसका उसका प्रोडक्शन है, ये डिपेंड करता है उस देश के जो आपका डेवलपमेंट का जो आपका क्या है, पैमाना। लोहा तथा इस्पात एक भारी उद्योग है। कैसा है? हैवी इंडस्ट्री है, क्योंकि इसमें प्रयुक्त कच्चा माल, तैयार माल दोनों ही भारी और स्थूल होते हैं। इसके लिए अधिक परिवहन लागत की आवश्यकता होती है। इस उद्योग में लोहा अयस्क, कोकिंग कॉल, चूना पत्थर, अनुपात फोर पॉइंट चार अनुपात दो अनुपात एक का होता है, यानी कि four ratio two two ratio one. Clear है? इस्पात को कठोर बनाने के लिए मैगजी, मैग्नीज की कुछ मात्रा भी आवश्यकता होती है। यानी कि जो आपका कुकिंग कोल होता है, हम उसमें लोहे अयस्क में आपका कुछ चूना मिलाते हैं, कुछ कुकिंग कोल मिलाते हैं और इसमें क्या मिलाते हैं? मैग्नीज। इस्पात उद्योग की आदर्श स्थापना कहाँ होनी चाहिए? मान लीजिए अगर आपको कोई इस्पात उद्योग आप लगा रहे हैं, उसकी जो आदर्श मतलब बोलते हैं, जो आइडियल कंडीशन है, वो कहाँ होनी चाहिए? तो यह याद रखने में कि इससे कि निर्यात माल को बाजार और उपभोक्ता तक पहुँचाने के लिए भी सक्षम परिवहन की आवश्यकता होती है। कैसा परिवहन चाहिए हमको? सक्षम हो। तो वर्ष 2019 में भारत में 111 मिलियन टन इस्पात का निर्माण संसार के कच्चा माल उत्पादकों को दूसरे स्थान पर हुआ। यह स्पंज लोहे का सबसे बड़ा उत्पादक है। इस्पात के अधिक उत्पादन के बावजूद भी 2019 में यह प्रति प्रति व्यक्ति आय खपत केवल चौहत्तर पॉइंट थ्री किलोग्राम थी, जबकि विश्व में आपका दो सौ उनतीस थी। यानी कि हमारे यहाँ फिर भी आपका लोहे की खपत कम है तुलनात्मक रूप से जो आपका विश्व आपका प्रति व्यक्ति खपत है लोहे की। तो थोड़ा सा एक डाटा दिया गया है भारत के कुल इस्पात उत्पादन का।
और उसमें कुछ साल दिए हैं और उन सालों का कंपैरिजन आपस में किया गया है 2020 तक। तो बेसिकली पाँच बेस ईयर लाइन मानी है, इनको आपस में कंपेयर कीजिए और बताइए क्या कुछ बदलाव आपको, मेजर बदलाव आपको दिखाई दे रहे हैं क्या। ध्यान दीजिए बच्चों, तो इस तरह से ये जो था वो आपका डाटा है। तो एक बार इसको आप लोग अच्छे से आपका देख लीजिए और इसमें गौर करिए। तो थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए कि इस्पात निर्माण प्रक्रिया कैसे आपका लोहा बनता है, इस्पात बनता है, उसका प्रोसीजर है। तो हम लोग क्या करते हैं, पहले कच्चा माल लेते हैं, वो कच्चा माल कारखाने से आपका परिवहन के माध्यम से पहुँचता है। फिर लोहा अयस्क को गलाया जाता है, फिर चूना पत्थर और एक सहायक खनिज इसमें मिलाए जाते हैं। कौन से रेशो में मिलाए गए थे? Four is to two, two is to one ratio में। कौन कौन से खनिज थे फोर इज टू टू में? तो लोहा एस, कॉकिंग कोल और चूना, और कठोर बनाने के लिए इसको मैग्नीज। तो धातु मैल किया हटाया जाता है, अयस्क को गर्म कर कर कोक ईंधन के रूप में इस्तेमाल करते हैं, फिर तरल पदार्थ में सांचों में डाला जाता है और आपका इस पर ढलवा लोहा तैयार होता है। आपको उल्टा पुल्टा निकला, उसमें आपने चीजें बनाई, गर्म किया, फिर जिस फ्रेम में जिस खांचे में चाहिए आपने उसको मैट कर लिया। ढलवा लोहे को पुनः आपके गलाकर ऑक्सीजन कर कर आशुद्धि को हटाकर उसमें मैग्नीज, निकिल, कोवेनियम, ये सारे जो आपके कोबाल्ट हैं, इनको सबको मिलाया जाता है। और इससे क्या होता है, रोलिंग, प्रेसिंग, धुलाई, गढ़ाई, ये सारी चीजें होती हैं। और जो धातु का आकार हमको जिस रूप में चाहिए वो हमको मिलकर तैयार हो जाता है। तो ये पूरा एक वो आपका प्रोसीजर है, ठीक। तो एक बार इस पूरे प्रोसीजर को देखिए, नजर दौड़ाइए, फिर हम लोग आगे चलते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, फिलहाल आज के इस लेक्चर में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे से करते रहिए। मुझसे जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।